दोस्तों IPL 2025 के लिए कुछ आईपीएल टीमें अपने स्क्वाड के नए कप्तान का अनाउंसमेंट करने वाली है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको IPL 2025 के लिए कुछ आईपीएल टीमों के नए कप्तान का नाम बताएंगे, यानी कि आईपीएल की कौन-कौन सी टीमें कौन-कौन से प्लेयर्स को खरीद करके अपना नया कप्तान बनाएगी। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम आपको बता दें कि यदि आप लोग IPL 2025 के लिए सभी टीमों के रिटेन और रिलीज प्लेयर का लिस्ट सबसे पहले देखना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और हम अपने टेलीग्राम चैनल पे सभी टीमों के रिटेन और रिलीज प्लेयर का लिस्ट सबसे पहले आपको बताएंगे। तो आप बिना किसी देरी के अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक को ओपन करके फटाफट से हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन कुछ आईपीएल टीमों के नए कप्तान का नाम बता देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली टीम है पंजाब किंग्स की और आप सभी को पता है कि शिखर धवन रिटायर हो चुके हैं, हालांकि वो आईपीएल में खेलेंगे, बावजूद इसके पंजाब की टीम को नए कप्तान का तलाश है और अगले साल ये टीम नए कप्तान का अनाउंसमेंट भी करेगी। तो मेरे हिसाब से पंजाब या तो ऑक्शन से हार्दिक पांड्या को खरीद करके कप्तान बनाएगी या फिर पंजाब ऑक्शन से स्टीव स्मिथ को खरीद करके कप्तान बनाएगी। कुछ दिनों पहले स्टीव स्मिथ ने बयान दिया था कि वो Mega Auction का पार्ट बनेंगे और उनके पास कप्तानी का ढेर सारा एक्सपीरियंस है, तो इस वजह से पंजाब की टीम स्मिथ या फिर हार्दिक पांड्या में से किसी एक प्लेयर को अपना कप्तान बना सकती है। इसके बाद दूसरी अपडेट है, यानी कि दूसरी टीम है आरसीबी की और आरसीबी टीम के प्लेसेस जो है यानी कि करंट कैप्टन जो है वो लगभग 40 साल के हो चुके हैं। तो ऐसे में आरसीबी को नए कप्तान का तलाश है। तो आरसीबी की टीम केएल राहुल के अप्रोच कर रही है और केएल राहुल को कप्तान बना सकती है। जब उनसे एक फैन ने पूछा था कि क्या वो आईपीएल में आरसीबी की तरफ से खेलना चाहेंगे, तो उन्होंने बोला था कि वो उम्मीद करते हैं कि वो आरसीबी टीम की तरफ से खेले। तो केएल राहुल के इस हिंट से साफ-साफ पता चलता है कि वो आरसीबी के कॉन्टैक्ट में और आरसीबी की टीम इस बड़े प्लेयर को परचेज करके या फिर ट्रेड करके अपना कप्तान घोषित कर सकती है। इसके बाद तीसरी टीम है लखनऊ सुपर जायंट की और लखनऊ की टीम जिस बड़े प्लेयर को कप्तान बनाना चाहती है उस प्लेयर का नाम है रोहित शर्मा। लखनऊ चाहती है कि रोहित शर्मा उनके स्क्वाड में चले आए और यदि मुंबई की टीम रोहित शर्मा को रिलीज करने के लिए तैयार हो जाएगी तब उस कंडीशन में लखनऊ रोहित शर्मा को खरीद करके अपना नया कप्तान बना सकती है। तो आपके हिसाब से क्या रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस को छोड़ करके लखनऊ सुपर जायंट में जाना चाहिए या फिर नहीं, आप अपनी राय कमेंट में बताएं। वहीं इस लिस्ट की चौथी अंतिम टीम मुंबई इंडियंस की है और मुंबई इंडियंस की टीम सूर्य कुमार यादव को अपना नया कप्तान बना सकती है। चूँकि Surya Kumar Yadav T twenty international में भारत की कप्तानी करते हैं, तो इस वजह से मुंबई मैनेजमेंट चाहता है कि सूर्य कुमार यादव को ही मुंबई इंडियंस का कप्तानी सौंपा जाए। तो आने वाले समय में सूर्य कुमार यादव मुंबई इंडियंस के कप्तान बन सकते हैं। तो यह था चार आईपीएल टीमों के प्रेडिक्टेड कैप्टन का लिस्ट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।